मामला संभल तहसील क्षेत्र के ग्राम रुदायन का है, जहां एक ग्रामीण ने संभल जिलाधिकारी के नाम प्रार्थना पत्र लिखा था, जिसमें उसने ग्राम प्रधान राजीव को हल्का लेखपाल से हमसाज होने के आरोप लगाते हुए उसकी संपत्ति को तलब की आराजी बताते हुए बन रहे मकान को राजस्व टीम द्वारा तोड़ देने का आरोप लगाया था और अपनी संपत्ति की जांच अन्य तहसील टीम द्वारा कराने की मांग की थी, जिस पर शनिवार को गन्नौर तहसीलदार अपनी टीम के साथ संभल तहसील के गांव रुदायन नाप करने पहुंचे और जमीन की तौल शुरू कर दी, लेकिन जमीन की नाप की जानकारी होने पर वहां संभल तहसील का नायब तहसीलदार भी मौके पर पहुंच गया, जिस पर जबर सिंह व उसके पुत्र ने संभल नायब तहसीलदार पर आरोप लगाते हुए कहा कि हम संभल तहसील की टीम से संतुष्ट ही नहीं थे और अन्य तहसील की टीम द्वारा नाप कराने की मांग कर रहे थे, तो फिर संभल नायब तहसीलदार को आज इस मामले में दखल देने की क्या जरूरत है। साथ ही पीड़ित ने बताया कि इस जमीन की काफी टाइम पैमाइश हो चुकी है, लेकिन हर बार अधिकारी अलग ही रिपोर्ट बनाकर भेज देते हैं। आज जब संभल तहसील की टीम के अलावा गुन्नौर तहसील टीम गुन्नौर तहसीलदार के नेतृत्व में नापतौल कर रही है, तो फिर ये संभल से नायब तहसीलदार क्यों आए हैं और आए भी हैं तो अपनी मर्जी माफिक नापतौल क्यों कराना चाहते हैं। इस विषय में जब तहसीलदार गुन्नौर से सवाल किया गया तो उन्होंने किसी भी तरह का जवाब देने से इनकार करते हुए मौके से वापस आना बेहतर समझा और गाड़ी में बैठ गए, जिस पर पीड़ित गाड़ी पर पहुंच गया और कहने लगा, मुझको इतना तो बताती जाओ मैडम जी, मेरी जगह कहां से कहां तक है। जिस पर तहसीलदार ने अपनी गाड़ी के शीशे बंद कर मौके से टीम के साथ संभल की ओर चली गई।
सर सर संभल तहसील की यानी गिन्नौर तहसील की टीम आई हुई है। संभल तहसील वाले धांधलीबाजी कर रहे हैं अभी तक। नायब साहब।
गिन्नौर की टीम के हिसाब से कोई पैमाइश नहीं हो रही।
तो आपने जो इसकी अपील की थी तो उसमें आप किस तरह से नपाई चाहते थे?
हम गिन्नौर टीम से नपाई चाहते थे।
एक फिक्स पॉइंट पकड़ के।
अब किस तरह से नपाई की जा रही है?
अब संभल टीम से नपाई की जा रही है।
ठीक। आप संतुष्ट नहीं है इस नपाई जो हो रही है इससे?
नहीं नहीं सर संतुष्ट नहीं है साहब इससे।
और सामान।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।